चलो, a circular coil A B C current I है। अब ये देखो हम लोगों के पास एक कॉइल है जो सर्कल के फॉर्म में है, ठीक है। अब उसमें करंट आई फ्लो रही है और यूनिफॉर्म magnetic field में एक खास बात है कि यूनिफॉर्म और नॉन यूनिफॉर्म magnetic field में कॉइल या लूप को रखने में सिचुएशन में थोड़ा सा चेंजिंग आ जाता है, तो यूनिफॉर्म magnetic field में हमें कॉन्सेप्ट लगेगा। एकदम magnetic field on the segment A B F है, तो अगर हमारे पास एक लूप है, समझने की कोशिश करना ये, और इसके चार पार्ट हैं, ये जो पार्ट है वो ए और बी है और ये सी है और ये डी है। तो इस लूप को अगर मैं ये जो पार्ट है ए बी पर जो फोर्स लग रहा है वो एफ वेक्टर के फॉर्म में दिया हुआ, फोर्स ऑन ए बी। कहता है रिमेनिंग थ्री बी सी जो थ्री है बी सी डी ए पर, उस पर कितना फोर्स लगेगा, ये जो पार्ट बच गए, ये वाला जो पार्ट है, इस वाले पार्ट पे कितना फोर्स लगेगा उसकी कैलकुलेशन करनी है। अब देखो एक खास बात है कि अगर magnetic field यूनिफॉर्म है, यूनिफॉर्म magnetic field है, यूनिफॉर्म magnetic field है, तो इस लूप को ले जाके जैसे मन करे वैसे रख दो, जैसे मन करे वैसे, तुम्हारी मर्जी यार, फ्री हो एकदम। तो यूनिफॉर्म magnetic field में इसको जैसे ही रखोगे, इसमें करंट भी फ्लो हो रही है ऐसे, तो बिना करंट के तो काम ही नहीं बनेगा यार। तो जैसे भी रख दो तुम्हारी मर्जी, उस पर नेट फोर्स तो जीरो आएगा ही आएगा। तो यूनिफॉर्म magnetic field में जो नेट फोर्स है वो करंट कैरिंग लूप पे जीरो आता है, ठीक है, कैलकुलेट करके देखा गया है कैलकुलस से सारी चीजें। तो नेट फोर्स अगर जीरो आता है, क्या टॉर्क जीरो हो भी सकता नहीं भी हो सकता, वो डिपेंड करता है कि रखा कैसे गया है। तो नेट फोर्स तो जीरो है, तो टॉर्क जीरो हो भी सकता है और टॉर्क जीरो नहीं भी हो सकता है। तो अभी टॉर्क की तो बात हो नहीं रही है, फोर्स की बात हो रही है। तो फोर्स की बात हो रही तो मान लो magnetic field में बोर्ड के प्लेन में परपेंडिकुलर अंदर की डायरेक्शन में लगा दिया, जो कि मुझे बहुत पसंद है, तो ये डायरेक्शन, तो अंदर की डायरेक्शन लगा दिया, तो ये मतलब ये जो क्यों फोर्स जीरो होता है, हम सबको पता है कि एक करंट कैरिंग वायर जो होता है, करंट कैरिंग लूप जो होता है, वो एक मैग्नेट की तरह बिहेव करता है, ठीक है। अभी इधर देखो, यहाँ से करंट कैरिंग वायर है जिसका सेंटर ओ है, रेडियस आर है, तो इसमें जो मैग्नेटिक मोमेंट आप पढ़े होगे, अगर लूप ऐसे है तो राइट हैंड कर्ल कर देते हैं और थंब को ओपन कर देते हैं, तो कर्ल कर दूं और थंब को ओपन कर दूं तो इस पे मैग्नेटिक मोमेंट ऊपर आ जाएगा, एरिया वेक्टर ऊपर आ जाएगा, और ये magnetic field, magnetic moment ऊपर तभी आएगा जब एक, एक मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा। ये नॉर्थ पोल इधर आएगा और साउथ पोल इधर आ जाएगा, इसका मतलब ये हुआ कि magnetic field भी ऊपर की डायरेक्शन में आएगा। तो ये तो वो magnetic field है जो इसने बनाया यार। अब अगर इसको मैं ले जाके किसी एक्सटर्नल फील्ड में रख दूंगा, मान लो ये मेरे पास एक्सटर्नल फील्ड है, ये वाला एक्सटर्नल फील्ड है, magnetic field बी एक्सटर्नल, तो भाई एक्सटर्नल फील्ड में रखोगे तो ये इस वाले पे फोर्स इधर लगेगा F1 और इस वाले पे फोर्स इधर लगेगा F2। ऑब्वियसली इस पॉइंट पर इस पे इस पॉइंट पे जितना फोर्स है इस पोल पे भी उतना ही फोर्स है। वैसे तो कैलकुलस से इसको किया जाता है यार, ठीक है, पर मैं तुम्हें आसान तरीके से समझा रहा हूँ। सब लोग बता देते हैं कि फोर्स जीरो होता है, पर क्यों जीरो होता है उसको थोड़ा सा समझ लो। तो नेट फोर्स इस पे जीरो होता है क्योंकि यहाँ पर magnetic field की वैल्यू कांस्टेंट और पोल स्ट्रेंथ सेम है, तो यहाँ पर नेट फोर्स जीरो आ गया। That's why equal and opposite, but torque zero हो भी सकता नहीं भी हो सकता, वो डिपेंड करता है। तो चलो अब किसी भी, ये इसके शेप, इंटरेस्टिंग बात है, इसके शेप पे डिपेंड नहीं करता, नेट फोर्स जीरो होगा ही होगा, किसी भी शेप का ले जाकर रख दोगे तो। तो अगर force on A B, force on, हाँ वेक्टर में अगर देख लोगे तो force on A B plus force on B C D A must be equal to zero. दो पार्ट पे फोर्स आ, दिया हुआ था तो दोनों पार्ट का, इस वाले पार्ट का इस वाले पार्ट पे जो फोर्स है ऑब्वियसली इस वाले पार्ट के अपोजिट होगा, तभी तो जीरो होगा मेरे भाई। तो इस पे एफ लग रहा तो इस वाले पे कितना लगेगा, माइनस एफ लगेगा, तभी तो equal and opposite vector cancel करेंगे। तो ऑब्वियसली करने का ये तरीका है। तो force on A B plus vector आ जाएगा और force on B C D A पे कुल मिला के जीरो आ गया, तो force on B C D A पे आ जाएगा माइनस एफ वेक्टर। और वैसे भी यार इतना करने की जरूरत नहीं है, तो मैं तुम्हें समझा रहा हूँ ना एग्जाम में, एग्जाम में मैं कॉन्सेप्ट पता है कि किसी भी शेप साइज का ले जाके रख दो उस पर नेट फोर्स जीरो आ जाता है, टार्क जीरो हो भी सकता नहीं भी हो सकता है। और अगर इस वाले पे नेट फोर्स एफ है तो इस वाले पे माइनस एफ आएगा, तभी तो equal and opposite vector cancel करेंगे, मतलब ए ऑप्शन सही है।